Madhya Pradesh की High Court ने यह बयान दिया है कि अगर चमार शब्द से किसी को संबोधित करते हैं तो उस पर कोई मुकदमे नहीं होंगे। साथियों, आज एक ऐसी खबर है कि चुनाव होने से पहले रिजल्ट आ चुके हैं। Madhya Pradesh में सत्ताधारी पार्टी के लोगों को किस तरह से खदेड़ा जाता है, इस वीडियो में हम आपको समझाएंगे और दिखाएंगे। वहीं पर एक व्यक्ति हैं, लिखते हैं, अगर बहन जी ना होती, कांशीराम साहब ना होते तो हमारे पूर्वजों के बारे में भी शायद नहीं पता चल पाता। वहीं पर एक सबसे बड़ी खबर हम बताते हैं कि चुनाव में जिस तरह से लोग पैसे देते हैं और उसे चुनाव आयोग अगर जानता है तो किस तरह से उस चुनाव के जो मेन अधिकारी होते हैं उनको सस्पेंड कर देता है या बहुत सारे जो केस हैं उन पर लगा देता है। लेकिन इस देश में कुछ ऐसा हो रहा है, चुनाव से पहले ठीक पूरे भारत के लोगों को पैसे बांटने का अनाउंसमेंट हो चुका है और दिया भी जाएगा और इस पर चुनाव आयोग कुछ नहीं कर पाएगा, क्योंकि ये ऐसे ही खबर है, हम आपको बताएंगे। और साथियों, चमार शब्द कहकर गाली देना जो धारा थी वो शायद अब ख़त्म हो रही है। आज जिस तरह से Madhya Pradesh की High Court ने यह बयान दिया है कि अगर चमार शब्द से किसी को संबोधित करते हैं तो उस पर कोई मुकदमे नहीं होंगे। ये बड़ी खबर है और ऐसे ही खबरें हम आज इस वीडियो में बताएंगे। इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा बहुजन समाज के सभी लोगों के पास। आपकी जितनी शेयर होगी उतना ज़्यादा बहुजन समाज को फ़ायदा होगा। मैंने पिछले कई वीडियो में देखा है, आप लोगों ने बहुत सारा वीडियो को शेयर किया है, चार चार पाँच पाँच सौ लोगों के पास शेयर किया है मेरी वीडियो। उसके लिए आप लोगों का तहे दिल से शुक्रिया, क्योंकि मैं जो वार्तालाप, जो मैं वक्तव्य करता हूँ वो लोगों के पास पहुँचता है। चलिए आज की वीडियो हम शुरू करते हैं और आखिर बताते हैं सुप्रीम कोर्ट, High Court ने ऐसा क्यों फैसला दिया। नमस्कार, मैं हूं पराग और आप देख रहे हैं deshi psb vlog। साथियों, आज चुनाव अभी शुरू नहीं हुआ है, उसके परिणाम जो नतीजे आए हैं मैं आपको बताता हूं। आज Madhya Pradesh में जिस तरह से चुनाव के रिजल्ट सामने आ चुके हैं वो कहने को मत पूछिए। सबसे पहले कि यहाँ पर वीडियो हम आपको दिखाते हैं, ये वीडियो आप लोग देखिए। इस वीडियो में जिस तरह से सत्ताधारी Madhya Pradesh के नेता हैं उनको लोग खदेड़ने का काम कर रहे हैं। मैं गाली भी थी इस वीडियो में, लेकिन मैं वो नहीं दिखाया हूं क्योंकि आप समझिए ये गाइडलाइंस के खिलाफ है और मैं ऐसे शब्दों का भी इस्तेमाल करना शायद उचित नहीं समझता हूं। तो ये वीडियो ही आप लोगों को बताएगी कि भविष्य में किसकी सरकार बनने वाली है। जिस तरह से इनके कमांडर, इनके जो सिक्योरिटी थे वो भागे हैं, इनके जो चार पहिए वाहन थे वो किस तरह से सर करके निकल गए हैं। अब आपको इस वीडियो को देख करके कुछ समझ में तो आ ही गया होगा। मामला क्या है हम आपको समझाते हैं।
Madhya Pradesh में वोटिंग होने से पहले ही जनता ने रिजल्ट देना शुरू कर दिया है। Madhya Pradesh में सत्ताधारी नेताओं को जनता खदेड़ रही है। वीडियो यह पूरा है। साथियों, एक ऐसी खबर हम आपको बताएंगे जो शायद बहुजन समाज के लिए सही है। और जीतू रजोरिया लिखते हैं, कोई कुछ भी कहता रहे, मान्यवर कांशीराम और बहन जी ने दलित, आदिवासी और पिछड़े वर्ग के बहुत से महापुरुषों को जिंदा कर दिया, जो मोटे तौर पर इतिहास में दफन हो चुके थे। आज उन जनसभाओं को यूपी की राजधानी लखनऊ एवं अन्य शहरों के बीचों बीच सदियों के लिए स्थापित कर दिया है। वह अलग बात है कि बहन जी को वोट देने से पहले आदिवासी समाज भी 400 बार नाक सिकोड़ने का काम करते हैं, लेकिन बहन जी ने बिरसा मुंडा को राजधानी के बीचों बीच बाकी महापुरुषों के साथ स्थापित करके सदियों के लिए जिंदा रखने का काम किया। बाकी मुख्यमंत्री तो ये सब सपने में भी नहीं सोच पाते। जिन लोगों ने नाम तक नहीं सुने थे उन महापुरुषों को आज हर साल याद किया जा रहा है। ये ताकत होती है सरकार की। लोग अपने इतिहास और महापुरुषों से प्रेरणा लेते हैं। साथियों, ये बड़ी खबर है सच में, लेकिन वहीं पर एक सबसे बड़ी खबर हम आपको बताएंगे कि जिस तरह से Madhya Pradesh के High Court ने ये एक स्टेटमेंट दिया है उसको हमें सुनना चाहिए। जिस शब्द को लोग अपमानित शब्द समझते हैं और कुछ लोग कुछ लोगों को गाली के तौर पर उस शब्द का इस्तेमाल करते हैं, चमार शब्द का, उस पर भी High Court ने आज कहा है कि स्टाफ रूम में ऐसी बात कह सकते हैं क्योंकि वहाँ पर कोई बाहर का लोग नहीं रहता है। मामला क्या है हम आपको बताते हैं। मीना कोतवाल लिखती हैं, इस पर क्या आपकी राय है? स्टाफ रूम में चमार जाति के नाम से गाली देना Sc St के तहत अपराध नहीं, क्योंकि स्टाफ रूम सार्वजनिक स्थान नहीं है। Madhya Pradesh High Court. अब आप सोचिए ये कितनी बड़ी खबर है। जब High Court ऐसी बात कह देता है तो गांव के लोग जो रोज़ाना गाली इस शब्दों का इस्तेमाल करके देते हैं वो क्या अब कंट्रोल में आएंगे कि और ज़्यादा उफान में आएंगे, मुझे समझ में नहीं आता। लेकिन एक सबसे बड़ी खबर यहीं पर हम आपको बताते हैं जो इस बार पैसे वितरण करने का इलेक्शन में माहौल आया है। मामला क्या है हम आपको बताते हैं। हर बार चुनाव से पहले कोई ना कोई योजना के तहत किसानों के या नौजवानों के खाते में पैसे डाले जाते हैं ताकि अपना नाम हो और लोगों तक पैसे पहुंचे, ताकि हमें वोट मिल जाए। पीएम किसान की छठवीं किस्त 1 अगस्त 2020 को जारी हुई की गई थी। पीएम किसान की नौवीं किस्त अगस्त 2021 को जारी की गई थी। पीएम किसान की बारहवीं किस्त 17 अक्टूबर 2022 को जारी की गई। पीएम किसान के तहत पंद्रहवीं किस्त आज यानी कि 15 नवंबर 2023 को आ रही है। अब जब छत्तीसगढ़ और Madhya Pradesh में दो दिन में चुनाव है, राजस्थान में दस दिन में और तेलंगाना में पंद्रह दिन में मतदान होगा, तब आज पंद्रहवीं किस्त जारी की जा रही है। क्या यह विलंब जानबूझकर नहीं किया गया? साथियों, ये एक रणनीति और राजनीति है। इस राजनीति के तहत रुपए बांटने की योजनाएं हैं। इस पर खुद चुनाव आयोग नज़र डाले तो ज़्यादा बेहतर है। साथियों, बहन मायावती आज तक किसी योजना के तहत इस तरह से रुपया बांटने का काम नहीं किया है। बहुत से लोग तो ये भी कहने लगते हैं कि आप बिल्कुल बसपा के पीछे अंधभक्त हो चुके हैं। यार, मैं ऐसे बातों को उठाता हूं कि लोग ऐसे समझने पर मजबूर हो जाते हैं। मैं सरकार की नाकामियां और सरकार की कमियां बताने लगता हूं तो लोग मुझको विरोधी समझ लेते हैं। मैं सोचता हूं यार, वो खबर आपको बताई जाए जिस सब जिस खबर से आप लोग दूर रहते हैं। छोटी छोटी खबरों पर कोई ध्यान नहीं देता और वही छोटी खबर बाद में नासूर बन जाती है। आपको पता है साथियों कि अगर बहुजन समाज की सरकार रहती है तो आप और सब लोग जिस तरह से संविधान का कार्य रहता है वो उसी तरह से काम होता है और सब लोग डिसिप्लिन में रहते हैं। खैर, अपनी अपनी राय है, आपकी क्या राय है बहुत ज़रूरी है। बहुजन समाज के प्रति मेरा ऐसा ही वीडियो आता रहेगा, चाहे मेरी वीडियो में लोग व्यूज आए या ना आए, चाहे मेरी वीडियो में लोग लाइक करें या ना करें, कमेंट करें या ना करें, लेकिन मैं हमेशा बहुजन समाज को जगाने की कोशिश करता रहूँगा और मैं उनके कंधे से कंधा मिला के चलता रहूँगा। इतिहास गवाह है कि बाबा साहब अंबेडकर ने जब पढ़ाई शुरू की तो उन्हें लोग सताते रहे। माता सावित्री बाई फूले ने उस ज़माने में जब उन्होंने स्कूल खोला, पढ़ाने का काम किया तो लोग उन पर कीचड़ फेंकते थे, लोग उन्हें तरह तरह की बातें कहते थे। मायावती जी ने जब आप अपने आप को बहुजन समाज के लिए फील्ड में उतारा तो उनके घर वालों ने ही उनका साथ छोड़ दिया। बाद में सत्ता आई, सब लोग साथ में आए, लेकिन उस समय उन्होंने उनका भी साथ नहीं दिया। तो मैं तो एक छोटा सा सामाजिक कार्यकर्ता हूँ। बहुत से लोग सब्सक्राइब करते हैं, अनसब्सक्राइब कर देते हैं, लेकिन जो मैं खबर बताता हूँ वो मैं सही और सटीक खबर बताने की कोशिश करता हूँ। मैं ऐसी खबर बताता हूँ जो बहुजन समाज के हित में हो। साथियों, आपकी क्या राय है बहुत ज़रूरी है। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए जय भीम, नमो बुद्धाय।